आज हम बात करते हैं lap length के बारे में और anchorage length के बारे में जिसमें student को काफी doubt रहता है, तो सबसे पहले start करते है lap length lap length, इसको overlapping length भी बोलते हैं और इस्प्राइश को हैं स्प्राइस को कहा जाता है कि और इस्प्रासींल भी कहते हैं A तो जो लड्राइश को हैं लयम नंद नारी किस तकी लिए ऊसलिजद ने तो किसमें रहें, ने को कोलम इनद होती है लेक लेंट होती क्या है जब भी हम किसी भी स्ट्रक्शर को या कॉलम को बनाते हैं तो जब भी हमें किसी भी कॉलम को और उपर तक लेके जाना पड़ता है और हैट तक लेके जाना पड़ता है लेकिन जो हमारी सर्या कंपनी से बनके आती है उसकी लेंट होती है 12 मीटर तो इसको हम पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं 5 मीटर, 7 मीटर या 3 मीटर के ब्रेक में तुक्रों में हम इसको डिवाइड कर लेते हैं ठीक है अब ओवर लैपिंग हम कहां देंगे जैसे मान लीजीए यह हमारी नीचे से बार जा रही है इस तरीके से अब इस बार के उपर हम ओबर लैपिंग देंगे तो यहां इस तरीके से एक बार आएगी और यहां इस तरीके से और इस तरीके से हमादी यहाई लैपिंग हो जाती है तो यहाँ पर जो लैप लेंधन काउंट करेंगे इस वाले portion को हम कहेंगे जोगल इस portion को क्या कहेंगे जोगल जे ओ डवल जी यह portion हमारा कहलाएगा जोगल और यहाँ से लेकर के यहाँ तक की जो distance होगी यह distance यह हमारी distance के लाएगी लेप लेंध ठीक है यह distance के लाएगी हमारी लेप लेंध नॉर्मली यह लेप लेंध नॉर्मली जो इसको रखाया आता है वो रखाया आता है 55 55 55 यहाँ यहाँ पर डायमीटर ओफ बार अब यहाँ पर जो हम बात करेंगे सपोय माली जो हमारी जो नीचे से वार आ रही है उसका डायमीटर है 20 अब जो हमने ओवर लेपिंग किया है इसका भी माली डायमीटर है 20 यहाँ पर एक बात ध्यान देनी है जो हमारी नीचे वाली बार है उसका डायमीटर हमारा 20 यहाँ यहाँ दोनों बार का डायमीटर हमारा सेम है इस कंडिशन में जो हमारी लेप लेंथ होगी वो नॉर्मल हमारी 50 5 50 इंटू यहाँ पर हमने जो 5 लिया वो कितना है 20 mm 20 कितना होगे हमारा 1000 यहाँ पर जो लेप लेंथ होगी हमारी वो मिनिमम कितनी होगी 1000 अब कंडिशन नंबर टू अब कंडिशन हमारी दूसरी आती है कंडिशन टू यह हमारी कंडिशन होगी फर्स्ट कंडिशन नंबर बन इस कंडिशन में क्या है जो हमारी लेप कंडिशन नंबर बन में क्या है और जो हमारी नीचे वाली बार है वह सेम है इसमें क्या हो जाएगा कंडिशन नमर 2 में यहां पर जो हमने बार यूज की है सपोर माल लीजिए नीचे से बार आ रही हमारी है 20 mm की ठीक है और यहां पर हम ओबर लैपिंग करेंगे इस तरीके से यहां इस तरीके से मुड़ी जाएगी और यह माल लीजिए यह बार है हमारी 14 mm की कितने की है 14 mm डायमेटर की ऐसी कंडिशन कब आती है जब हमारी विल्डिंग की हाइट बढ़ती चली जाती है तो नॉर्मली जो हम सबसे उपर वाली बार यूज करते हैं वो कम डायमेटर की यूज करते हैं तो अब यहां पर अगर हम लैफ लैंथ निकालेंगे अब यहां पर हम क्या करना है लैफ ल 14 mm ठीक तो यह कितना हो जाएगा 0 7 700 अब यहां से लेकर करके यहां तक की जो हमारी ओवरलैपिंग लैंथ होगी यह हमारी हो जाएगी 700 ठीक है तो यह लैंथ है हमारी ओवरलैपिंग लैंथ अब ऑवरलैपिंग लैंथ में यहां पर जो हमने दोनों बार को ओवरलैप किया है इसमें एक वारी से धानग नहीं है कि इस जगह पर यहां पर हम जो binding wire यूज़ करेंगे यह जो हमारा यह दिखाई दे रहा आप लोगों को यहां पर binding wire है इसको बोलते हैं binding wire binding wire और यह binding आपका कितनी distance पर यूज़ होगा at the rate 100 mm आपको क्या करना है starting से यहां से जहां से आपने बार को वो बल्लब करना स्टार्ट किया है यहां से आपको 100 mm की डिस्टेंस पर बाइंडिंग बायर के साथ में इसको बाइंड करना है यह कंडिशन कब होगी इसमें दो कंडिशन होगी हम जो बाइंडिंग करेंगे बाइंडिंग कंडिशन बाइंडिंग कंडिशन और Lapping Condition नमबर बन जो Binding करेंगे वो हम करेंगे थ्रो Binding Wire किसके थ्रो Binding Wire दूसरी Binding किसके थ्रो करेंगे थ्रो Welding थ्रो Binding Binding Wire के थ्रो Binding कर की जाएगी जब बार का डायमीटर कितने से कम होगा 30 mm से कम होगा जब कब बार का डायमीटर कितना होगा 36 mm से कम होगा अगर बार का डायमीटर अगर जो हम बार इस्तेमाल कर रहे हैं जिसकी हम overlapping कर रहे हैं उसका diameter greater than है कितना 36 mm से तब हम क्या करेंगे दोनों बार की overlapping के लिए building methyl इस्तेबाल करेंगे ठीक है अब बात आती है कि जो भी हम बार को overlapping करेंगे उनको किस condition में करेंगे जितनी भी बार हमारी overlap होंगी बो सबी एक same level पर नहीं होंगी वो हमारी अलगलग होंगी कोई ज्यादा height में रह गई कोई कम height में रह गई जैसे मालेजी हमने क्या किया यह हमारी बार यहां से जा रही है इस तरीके से ठीक है यह हमारी बार है तो यहां पर देगा आपने यह वाली बार हमारी थोड़ी सी ऊपर चली गई है यह वाली बार हमारी नीचे रहे गई है तो अब यहां पर जो हमारी बार आएगी दूसरी ओवरलैपिंग के लिए वो इस तरीके से आएगी यहां पर जो बार आएगी ओवरलैपिंग के लिए indifferent है ठीक है और एक कंडिशन क्या हो जाएगी हमारी माली जी यही बार है हमारी है हुआ जे किन भीड KIlis गैं न को him करकिन द्यार स्कूर्ट कर दिया इस तरीके से ipe यह वाला जुट्री का रिहते हमारे ज़ंट है कभी भी हम अबल लैपिंग इस कंडिशन में नही tutti देंगे हमें जो overlapping देनी है हमेशा इस तरीके से देनी है ठीक अब बात करते हैं development length के बारे में development length इसको हम anchorage length भी बोलता है development length और anchorage length anchorage development length and anchorage length development length and anchorage length हम क्यों देते हैं जो हमारा beam के ऊपर आने वाला stress है उसको column के ऊपर transfer करने के लिए beam के ऊपर आने वाले stress को ऊपर आने वाले stress को column पर transfer करने के लिए ट्रांसफर करने के लिए एंकरेज लेंद दी जाते है ठीक है अब इसमें बात करते हैं ये हमारा कॉलम है और ये बीम है इस तरीके चे बीम जा रहा है यह हमने इसमें ब्रेक लांस ओपर दी अब इसमें से क्या हो गया है बीम में हमारी बार लगी हुई होगी ये जो उपर बार दे रखी है इनको बोलते हैं कंप्रेशन बार कंप्रेशन बार और यहां जो नीचे बार दे रखी होगी इनको बोलते हैं कंप्रेशन बार है यह हमारी कंप्रेशन बार है यह हमारी बीम दे रखाया आप माल लीजिए 500 mm का कॉलम दे रखाया माल लीजिए 400 mm का ठीक और जो हम कब्र देते हैं कोलम में नौर्मन कब्र दिया जाता है कोलम कब्र इसक्रम приход सूर्वा आपका दिई जाएगा 40 mm कोलमम में जो normal कब दिए जाता है वो दिए जाता 40 mm अब यहां से 40 mm का कब्र चोड़ने के बाद में जो हमारी उपर वाली compression वार है, उसको नीचे की तरब bend कर दिया जाता है, यह जो compression वार है, यहां से हमने क्या किया, यह 40 mm का cover छोड़ दिया, 40 mm, यह हमने cover छोड़ दिया, और इस वार को नीचे की तरब bend कर दिया जाएगा, और यह जो बार है हमारी, जो नीचे tension वाली बार है, इस बार को उपर की तरब bend कर दिया जाएगा, इस तरहीं के ऐसा, ठिक, तो अब यहां से लेकर के यहां तक की जो length होगी हमारी, अगर हम tension वाली बार की बात करें, तो यह tensile वाली बार जो हमारी उपर की तरब गई है, तो यह जो यहां से लेकर के, यह पूरी distance, यहां तक पूरी distance, यह हमारी क्या कहलाएगी, development length, यानि LD, या increase length, ठीक है, ऐसा ही यह भी हमारी CM होगी, जो हमारी उपर compression बार है, जिसको हमने नीचे की तरब bend किया है, यह भी सेम हमारी क्या होगी, development length, अब जो beam में हम development length देते हैं, वो कितनी देते हैं, normally यह दी जाती है आपकी, normally 45 से लेकर के 55 तक दी जाती है, 45 से लेकर के 55, लेकिन practically हम साइट पे इसको 55 लेके चलते हैं, practically कितना लेकर के चलते हैं, 55, ठीक है, यह होगी हमारी 55, अब यहाँ पर एक बार ध्यान रखनी हैं हमको, यहाँ पर हम जो 5 लेकर के चलते हैं, 5 का मतलब है यहाँ पर, die of bar, तो यहाँ पर हम जो 5 इस्तेमाल करेंगे, यहाँ पर इन दोनों में, यह जो हमारी बार हैं, 16 mm और 20 mm, इन में जिसका डायमीटर ज़्यादा होगा, उसका डायमीटर यहाँ पर consider किया जाएगा, तो यहाँ पर हम, अगर एंक्रेज लेंथ निकालते हैं, इसका डायमीटर यहाँ पर कितना ले लाएंगे हैं, 20 mm, 5 कितना लेकर चालेंगे, 20 mm, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा हमारा, 1000 mm, ठीक है, तो यहाँ पर 1000 mm में, अब जो हमने यहाँ पर यह डिस्टेंस लिया, वो किस-किस तरीके से लही आगी, अब यहाँ पर हमने यह कॉलम लिया है, वो कितने का हमारा 400 mm का, और यहाँ पर जो हमने कवर लिया है, यह वाला जो कवर है, वो कितना हमारा 40 mm का, तो हमारी यहाँ से लेकर के, यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी हो गई, यह डिस्टेंस कितनी आगई, वो कितनी आ जाएगी हमारी 400 मानस के 40 तो कितना आ जाएगा 360 यह डिस्टेंस आगी हमारी 360 यह बाकी अब यहां से लेकर करके यहां तक कितनी डिस्टेंस रहेगी यह डिस्टेंस हमारी कितनी हो जाएगी तो 1000 में से क्या करेंगे हम 360 को हम माइनस कर देंगे तो कितना हो जाएगा 640 यह डिस्टेंस हमारी कितनी होगी 640 mm तो टोटल हमारी एंक्रे डिस्टेंस हो जाएगी हमारी 1000 mm जेनरली जो आर्किटेक्ट द्वारा डवलमेंट लेंद और जो एंक्रे लेंद ड्रोएंग में सो की जाती है वो दोनों लगवक सेम ही होती है तो चाहिए हमारा वो डवलमेंट लेंद की केस में हो या लेप लेंद की केस में हो नॉर्मली हम उसको 55 ही आर्किटेक्ट द्वारा इस्तेमाल की जाएगे जनरली यह ड्रोएंग में दे रखा होता है तो यह दोनों कंसेप्ट जो बताये थे डवलमेंट लेंद के ऊपर और एंक्रेस लेंद के ऊपर तो यह सब लोगों को अब किलियर हो गया होगा आप इसमें एक बात आप लोगों को विशुष ध्यान रखनी है कि जो हमारी लेंद स्पाइ और डवलम लेंद स्वेंद स्पाइब पहले case में जो हमारा lap length था, उसके case में जो हम overlapping देंगे लिए तो जो हमारा Lapping Zone होता है Lapping Zone, जैसे मान लिए column के case में अगर यह माना जाए, यह column की मान लिए heart है हमारी L, या H, column की heart है H, ठीक, अब column के top से यह जो distance होगी हो HY4 पर और column के bottom से भी distance HY4 पर इतनी distance को छोड़ दिया जाए, यहां से यहां तक की distance को हम छोड़ देंगे तो बाकी की यह जो हमारी zone होगी, इसको बोलते हम Lapping Zone Lapping Zone, तो हम जो भी overlapping करेंगे column में, वो Lapping Zone में ही करेंगे और Lapping Zone में हम जो tie bar यहां पर इस्तेमाल करते हैं, इस तरीके से यहां पर जो हम छले लगाते हैं, जो ring लगाते हैं, इनको गोलते हम tie bar इसको गोलते हम tie bar तो इनके बीच में जो spacing होगी, वो इस जगह पर minimum दी जाएगी, spacing क्या होगी इनके बीच में, spacing minimum, यहां पर जो tie bar रहेंगी, वो बहुत ज़्यादा congested रहेंगी, बहुत ज़्यादा पास पास रहेंगी, तो यह दोंको concept, overlapping length and development length, यहां सबको clear होगे होंगे, thank you. झाल